सिविल अस्पताल गोहर में मेल हेल्थ सुपरवाइजर प्रदीप शर्मा की अध्यक्ष्टा में समस्त आशा वर्कल्स की स्मिक्षा बैठा का आयोजन किया गया जिससे उन्हें सरकार द्वारा जारी किये गए दिशान निर्देशों की जानकारी दी गई दूसरी और आज सिविल अस्पताल गोहर में केई वरिष्ट नागरिकों ने भी COVID-19 वेक्सीन की दूसरी डोज लगवाई अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर कुल्दीप शर्मा ने लोगों से आगरे किया कि वे अपने घरों से बाहर निकलते ही फेस मास्क शोशल डिसेंस का ध्यान रखते हुए बार बार हाथ होएं बता दें पिछले तीन दिनों से लागतार गोहर वासराज क्षेत्र में क्रोना संक्पलतों के मामले में व्रिद्धी हो रही है इसी के चलते वरिष्ट नागरिकों में वैक्सीन लगवाने के लिए उत्सा देखने को मिल रहा है विद्धे हिमाचल टीबी के लिए गोहर से रमेश शर्मा की रिपोर्ट